जय माता दी दोस्तों, आज हम बात करेंगे Meen राशि वालों के लिए सितंबर 2020 के चौथे सप्ताह के बारे में। जानेंगे 22 सितंबर से लेकर 30 सितंबर तक का समय आपके लिए कैसा रहेगा, किस प्रकार से समय को प्लान करोगे ताकि आप गलतियों से बच पाओ और अपने समय को बेहतर बना पाओ। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करें 22 और 23 सितंबर की, तो इस समय चंद्रमा की स्थिति वृश्चिक राशि में है और ये आपका भाग्य स्थान है। इस समय चंद्रमा आपको काफी फायदा देंगे। इस समय धन की स्थिति आपके लिए काफी मजबूत है, लेकिन यहाँ पर केतु की भी स्थिति रहेगी जो कि ग्रहण दोष की स्थिति रहेगी। तो इस समय आपको पैसों के लेन देन में थोड़ा सा ध्यान रखना है। विदेश यात्राओं की काफी अच्छी स्थिति यहाँ पर बन रही है। अगर आप विदेशी काम के लिए प्लान कर रहे हैं तो उसमें आपको बहुत ही फायदा रहने वाला है। जो भी इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते हैं उनके लिए भी फायदा रहेगा। धर्म कर्म के कामों में आपकी रुचि रहेगी। घर परिवार में भी आपका कोई शुभ काम हो सकता है, कोई मांगलिक काम हो सकता है। आप अपने समय को बहुत ही अच्छे तरीके से व्यतीत कर पाएंगे। ये समय आपके लिए बहुत ही भाग्यशाली है। इस समय स्थितियां आपके लिए बहुत ही बेहतर रहने वाली हैं। इस समय भाग्य का सपोर्ट आपको मिल रहा है। साथ ही यहाँ पर धन की स्थिति भी बेहद ही मजबूत रहेगी। इस समय नया निवेश शुभ कार्य आप कर सकते हैं, लेकिन आपको जो भी निवेश करना है वो बहुत ही ध्यान से करना है और पैसों के लेन देन में आपको सावधानी रखनी होगी। इस समय आपके मान सम्मान में वृद्धि रहेगी। धार्मिक यात्राओं के योग बन रहे हैं। इस समय आपकी छोटी मोटी यात्रा भी हो सकती है। मित्रों के साथ भी आपका मिलना जुलना बढ़ सकता है। इस समय परिवार के साथ भी आपके संबंध मजबूत रहने वाले हैं। लव लाइफ के लिए स्थितियां बेहतर रहेंगी। घर परिवार में सुख शांति बनी रहेगी। रिश्तों को लेकर स्थितियां काफी अच्छी हैं। बच्चों से कोई खुशखबरी आपको प्राप्त हो सकती है। ये समय आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहने वाला है। स्टूडेंट के लिए भी स्थिति बहुत ही अच्छी बन रही है। इस समय विद्यार्थी पढ़ाई पर ध्यान दे पाएंगे और काफी अच्छी स्थिति आपकी पढ़ाई के मामले में रहेगी। इस समय बात करें यदि शुभ अंक शुभ रंग की, तो शुभ रंग रहेगा पीला और शुभ अंक रहेगा 3। बात करें 24 और 25 सितंबर की, तो इस समय चंद्रमा वृश्चिक राशि से निकलकर धनु राशि में प्रवेश करेंगे, जो कि आपकी करियर का घर है। और यहाँ पर गुरु भी प्रवेश कर चुके हैं, जो आपकी राशि के ही स्वामी हैं और ये मांगलिक अवस्था में बैठे हुए हैं और ये आपके लिए गज केसरी योग बना रहे हैं। तो ये समय आपके लिए बहुत ही बेहतरीन रहने वाला है, बहुत ही शानदार रहने वाला है। यदि आप शेयर मार्केट में पैसा लगाना चाहते हैं या फिर शेयर मार्केट में आपने पहले से ही पैसा लगा रखा है, तो इस समय अचानक से वृद्धि हो सकती है। आपकी धन की स्थिति मजबूत रहेगी, लाभ की स्थिति बन रही है। गज केसरी योग आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगा। पैसे के लिए, नौकरी के लिए, व्यापार के लिए हर तरीके से ये दो दिन आपके लिए बहुत ही बेहतरीन है। साथ ही ग्रहों का सपोर्ट भी आपको मिल रहा है। पारिवारिक सुख शांति बनी रहेगी। जीवन साथी के साथ भी संबंध मधुर रहेंगे। लव लाइफ के लिए भी बहुत ही अच्छी स्थिति बन रही है। और यदि आप इस समय संतान सुख से वंचित हैं तो उसके लिए भी स्थिति बेहतर है, लेकिन आपको इस समय अपने क्रोध पर थोड़ा सा नियंत्रण जरूर रखना है। और यदि आपकी हेल्थ की बात की जाए तो आपकी सेहत इस समय अच्छी रहेगी। जो भी परेशानी सेहत को लेकर चल रही थी तो वो भी दूर होगी। आपका स्वास्थ्य बेहतर दिखाई दे रहा है तो आपके लिए शुभ रंग रहेगा नीला और शुभ अंक रहेगा आठ। बात करें 26 और 27 सितंबर की, तो इस समय चंद्रमा की स्थिति मकर राशि में रहेगी और यहाँ पर शनि पहले से विराजमान है और इस समय आपके साथ विष योग की स्थिति बन रही है। तो इस समय आपको गुस्से में आकर किसी भी काम को गलत नहीं करना है, आपको जल्दबाजी से दूर रहना है। जल्दबाजी में कोई भी निवेश ना करें, सोच समझ कर फैसला करें। कोई भी लेन देन कर रहे हैं तो उसमें भी सावधानी रखनी है। घर परिवार में भी अनबन की स्थिति रह सकती है, कोई मानसिक तनाव रह सकता है, तो आप इन दो दिनों में थोड़ी सी सावधानी जरूर बनाकर रखिएगा। बात करें व्यापार और नौकरी की, तो आपके लिए बहुत ही अच्छी स्थिति है, लेकिन लड़ाई झगड़ों से आप दूरी बनाकर चलें। जहां पर आप काम करते हैं वहां पर आप शांति से धैर्य से काम लें। अपने काम को पूरी ईमानदारी और मेहनत से करना है। और साथ ही इस घर में स्थिति शनि की भी बन रही है और शनि आपको इस समय पर काफी मेहनत करवा सकते हैं, तो ये समय आपके लिए भागदौड़ भरा रह सकता है। इस समय आपको अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखना है। आपके ऊपर काम का प्रेशर रहेगा, आपके साथ भागदौड़ बनी रह सकती है, जिसकी वजह से आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान नहीं रख पाएंगे। कुछ मानसिक चिंता, मानसिक तनाव रह सकता है। तो इन दो दिनों में आपको बेहद ही सावधानी रखनी है। और इस समय पर आपके लिए शुभ रंग रहेगा नीला और काला और शुभ अंक रहेगा आठ। बात करते हैं अट्ठाईस, उनतीस और तीस सितंबर की। इस समय चंद्रमा आपके बारहवें भाव से गोचर कर रहे हैं, तो इस समय खर्चों की स्थिति बढ़ेगी, फिजूल का खर्चा भी रह सकता है। किसी न किसी बात को लेकर आप खर्चा जरूर करेंगे। इस समय जो भी आप चीज खरीदना चाहते हैं उसके लिए भी खर्चा कर सकते हैं। तो इस समय स्थिति आपके फिजूल खर्चे की बन रही है, आपके पास अचानक से खर्चा आएगा। इस समय राजनीति में भी लोगों के लिए स्थिति अच्छी बन रही है। इस समय आप मानसिक तनाव, मानसिक चिंता से थोड़े सा परेशान रह सकते हैं। आप अपने स्वास्थ्य को लेकर ध्यान रखें, कमजोर स्थिति रह सकती है स्वास्थ्य की। बाकी पैसों के मामले में आपको फायदा रहेगा। नौकरी पेशा जो भी लोग हैं, जो भी जॉब करते हैं या फिर जो व्यापार करते हैं, दोनों के लिए स्थिति बहुत ही अच्छी है। पैसों के मामले में बहुत ही फायदेमंद समय रहेगा। इस समय आपको अपने मित्रों से, अपने रिश्तेदारों से बनाकर चलनी है। किसी भी तरीके के वाद विवाद, लड़ाई झगड़ों से आपको दूर रहना है। गुस्से को अपने कंट्रोल में रखना है। हालांकि आपको अपनी वाणी से फायदा रहेगा। वाणी की चतुराई से आप अपने सभी काम को कर पाएंगे, लेकिन कुछ शत्रु पक्ष को आप ध्यान में लेकर चलें। आपके शत्रु पक्ष इस समय पर हावी रहेंगे, जो आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं। तो सभी चीजों पर आपको नजर बनाकर चलनी है। आपके लिए स्थितियां काम के मामले में फायदेमंद रहेंगी, पैसों के मामले में फायदेमंद रहेंगी, लेकिन अगर आप धन का लेन देन कर रहे हैं तो उसमें आपको ध्यान रखना है और आप गुस्सा बिल्कुल भी ना करें और आप अपनी सेहत पर ध्यान रखें। तो इस समय आपके लिए शुभ रंग रहेगा पीला और शुभ अंक रहेगा तीन। बात करें यदि उपाय की, तो इस पूरे सप्ताह में आपको भगवान भोलेनाथ की उपासना करनी है। किसी भी शिव मंदिर में जाकर आप शिवलिंग पर जल चढ़ाएं। इसके अलावा आपको ओम नमः शिवाय का पाठ करना है। आपको हनुमान जी की उपासना करनी है और पक्षियों को अनाज डालना है। इसके अलावा आप भगवान विष्णु की भी उपासना करें। विष्णु सहस्त्र नाम का आपको पाठ करना है। ऐसा करने से आपके लिए समय बहुत ही बेहतर रहेगा और साथ ही संध्या के बाद दूध के सेवन से आपको बचना है, जिससे कि आपके लिए स्थितियां बेहतर बनी रहेंगी, स्वास्थ्य भी आपका बेहतर रहेगा। तो दोस्तों, ये था Meen राशि वालों के लिए सितंबर 2020 के चौथे सप्ताह के बारे में।